हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे मिशेल योह के बारे में। इतिहासकारों के अनुसार मिशेल योह का जन्म 6 अगस्त उन्नीस सौ बासठ में हुआ। उम्र इकसठ वर्ष। Ipoh Perak federation of Malaya, अब मलेशिया में। अन्य नाम मिशेल खान। शिक्षा royal academy of dance BA. अभिनेत्री वर्ष सक्रिय उन्नीस सौ तैंतालीस से वर्तमान। मिशेल योह का जन्म मलेशिया के इपोह में हुआ था। वह जेनेट योह और कियान टेक योह की बेटी हैं। वह होक्किन वंश की हैं और चीनी से पहले अंग्रेजी और मलय बोलती हैं। चार साल की उम्र से एक बैले डांसर, वह किशोरावस्था में रॉयल अकादमी में अध्ययन करने के लिए लंदन चली गईं। एक संक्षिप्त नृत्य करियर के बाद उन्होंने 1980 के दशक की शुरुआत में मिस मलेशिया सौंदर्य प्रतियोगिता का खिताब और मेलबर्न, ऑस्ट्रेलिया में मिस मुंबा सौंदर्य प्रतियोगिता का खिताब जीता। कैमरे पर उनका पहला काम उन्नीस सौ चौरासी में martial art star Jackie Chan के साथ एक विज्ञापन था। उन्नीस सौ पचासी में उन्होंने hong kong की डी एंड बी फिल्म्स के साथ एक्शन फिल्में बनाना शुरू किया। पहले उन्हें मिशेल खान और फिर मिशेल योह के नाम से जाना जाता था। उन्नीस सौ अट्ठासी में उन्होंने धनी डी एंड बी फिल्म्स के कार्यकारी डिक्सन पूर्ण से विवाह किया और अभिनय से संन्यास ले लिया। भले ही उन्नीस सौ बारह में उनका तलाक हो गया, लेकिन वह पूर्ण की दूसरी पत्नी के करीब हैं और उनकी बेटी की गॉड मदर हैं। जब वह अभिनय में लौटीं तो वह चीनी दर्शकों के बीच बहुत लोकप्रिय हो गईं। बाद में वह James Bond film Tomorrow Never Dies 1997 और अभूतपूर्व रूप से सफल क्राउचिंग टाइगर hidden dragon 2000 में भूमिका के माध्यम से पश्चिमी दर्शकों के बीच जानी गई। उन्होंने द मैट्रिक्स 1999 के सीक्वल में एक भूमिका ठुकरा दी। मिशेल योह एक मलेशियाई अभिनेत्री हैं। hong kong में अपनी शुरुआती फिल्मों में मिशेल खान के रूप में श्रेय पाने वाली वह 1980 और 1990 के दशक में hong kong की एक्शन फिल्मों में अभिनय करने के बाद प्रसिद्धि में आईं, जहां उन्होंने अपने स्टंट खुद किए। इन भूमिकाओं में यस मैडम 1986 शामिल हैं, magnificent warriors 1987, police story 3 super cop 1972, the heroic trio 1973, holy weapon 1973 और ताइची मास्टर 1973। संयुक्त राज्य अमेरिका जाने के बाद योह ने James Bond film Tomorrow Never Dies 1997 और एंग ली की martial art film Crouching Tiger Hidden Dragon 2000 में अभिनय के लिए अंतर्राष्ट्रीय पहचान हासिल की, जिसके लिए उन्हें मुख्य भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए बाफ्टा पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया था। उनके हॉलीवुड करियर ने मेमोयर्स ऑफ ए गीशा 2005, सनशाइन 2007, the Mummy Tomb of the Dragon Emperor 2008, Reign of Assassins 2010, Kung Fu Panda 2 2011 और the lady 2011 में भूमिकाओं के साथ प्रगति की, जिसमें उन्होंने आंग सान सू की की भूमिका निभाई।
योह ने romantic comedy Crazy Rich Asian 2018 और लास्ट क्रिसमस 2019 के साथ साथ Marvel Cinematic Universe film Shang Chi and the Legend of the Ten Rings 2021 और television series Star Trek Discovery 2017-2020 में सहायक भूमिकाएं निभाईं। एवलिन वोंग के रूप में उनकी अभिनीत भूमिका के लिए everything everywhere all at once 2022 में मल्टीवर्स को नेविगेट करने वाली एक अभिभूत मातृसत्ता उन्होंने सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अकादमी पुरस्कार जीता। इस श्रेणी को जीतने वाली पहली एशियाई और अकादमी पुरस्कार जीतने वाली पहली मलेशियाई बनी। फिल्म समीक्षा एकत्रीकरण वेबसाइट रॉटन टोमाटोज ने उन्हें 2008 में अब तक की सबसे महान एक्शन हीरोइन का दर्जा दिया। उन्नीस में उन्हें पीपल द्वारा दुनिया के 50 सबसे खूबसूरत लोगों में से एक चुना गया और 2009 में उसी पत्रिका ने उन्हें 35 सर्वकालिक स्क्रीन सुंदरियों में से एक के रूप में सूचीबद्ध किया। 2022 में टाइम ने उन्हें अपनी वार्षिक सूची में दुनिया के 100 सबसे प्रभावशाली लोगों में से एक और अपने आइकन ऑफ द ईयर का नाम दिया। 2024 में उन्हें प्रेसिडेंशियल मेडल ऑफ फ्रीडम मिला ऑटोमोबाइल इंटरनेशनल 2016 में। योह की शादी उन्नीस से उन्नीस तक hong kong के उद्यमी डिक्सन पूर्ण से हुई थी, जो हार्वे निकोल्स और चार्ल्स जॉर्डन जैसे व्यवसायों के स्वामित्व के लिए जाने जाते हैं। उन्नीस से 2000 तक योह ने अमेरिकी हृदय रोग विशेषज्ञ एलन हेल्डमैन को डेट किया और आखिरकार उनसे सगाई कर ली। 2004 में उन्होंने जीन टॉड को डेट करना शुरू किया, उस समय स्कुडेरिया फेरारी के महाप्रबंधक और सीईओ और बाद में एफआईए के अध्यक्ष बने। 26 जुलाई 2004 को दोनों ने सगाई कर ली। 2019 तक वह टॉड के साथ स्विट्जरलैंड के जिनेवा में रहती हैं। इंस्टाग्राम पोस्ट में पूर्व Scuderia Ferrari driver Felipe Massa ने कहा कि योह और टॉड की शादी 27 जुलाई 2023 को जिनेवा में हुई थी। योह के कोई बच्चे नहीं हैं और उन्होंने अपनी पहली शादी को ख़त्म करने का कारण बच्चे पैदा करने में असमर्थता बताया है। योह बौद्ध हैं और एक कार्यकर्ता हैं। योह ने 2013 के मलेशियाई आम चुनाव से पहले मलेशियाई प्रधानमंत्री नजीब रजाक और गठबंधन बारिसन नेशनल के लिए अपना समर्थन व्यक्त किया। 2022 में उन्होंने वैनिटी फेयर को बताया कि शेक्सपियर और स्टीफन किंग उनके पसंदीदा लेखक थे और टार्जन उनका पसंदीदा काल्पनिक नायक था। उन्नीस सौ निन्यानवे में वह उनतालीसवें बर्लिन अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में जूरी की सदस्य थीं। 19 अप्रैल 2001 को योह को उनके गृह राज्य पेराक के सुल्तान अजलान शाह द्वारा राज्य को उनके द्वारा दिलाई गई प्रसिद्धि के सम्मान में दरजाह दातुक पादुका महकोटा पेराक डीपीएमपी से सम्मानित किया गया, जिसे दांतों की उपाधि दी जाती है। 25 नवंबर 2002 को योह को जेसीआई जूनियर चैम्बर इंटरनेशनल द्वारा दुनिया के उत्कृष्ट युवा लोगों टीओवाईपी सांस्कृतिक उपलब्धि के रूप में सम्मानित किया गया।
23 अप्रैल 2007 को फ्रांसीसी राष्ट्रपति जैक्स शिराक ने योह को Knight of the Legion of Honour, French Chevalier de la Legion d'Honneur की उपाधि से सम्मानित किया। यह अलंकरण उन्हें 3 अक्टूबर 2007 को कुआलालंपुर में एक समारोह में प्रदान किया गया था। उन्हें 14 मार्च 2012 को फ्रांसीसी राष्ट्रपति निकोलस सरकोजी द्वारा उसी दिन राष्ट्रपति निवास एलिसी पैलेस में आयोजित एक समारोह में उसी फ्रांसीसी आदेश officier de la Legion d'Honneur के अधिकारी के रूप में पदोन्नत किया गया था और 2017 में कुआलालंपुर में फ्रांसीसी राजदूत के आधिकारिक निवास पर फ्रांसवा ओलांद द्वारा कमांडर के रूप में पदोन्नत किया गया, जो गैर फ्रांसीसी नागरिकों के लिए उपलब्ध सर्वोच्च सम्मान है। 22 मई 2012 को योह को दरजाह सेरी पादुका महकोटा पेराक एसपीएमपी से सम्मानित किया गया, जो पेराक के सुल्तान अजलान शाह के जन्मदिन के अवसर पर आयोजित निवेश समारोह के दौरान दांतो सेरी की उपाधि देता है। योह को मार्च 2013 में hong kong में सातवें एशियाई फिल्म पुरस्कारों के दौरान एशियाई सिनेमा में उत्कृष्टता का पुरस्कार मिला। 1 जून 2013 को योह को यांग दिपरटुआन अगोंग तुआंकू अब्दुल हलीम मुअज़्ज़म शाह के जन्मदिन के अवसर पर आयोजित निवेश समारोह के दौरान पांगलिमा सेतिया महकोटा पीएसएम से सम्मानित किया गया, जो तान श्री की उपाधि देता है। 30 नवंबर 2013 को योह ने भारत के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में मुख्य अतिथि के रूप में अध्यक्षता की। 12 फरवरी 2016 को योह को कुआलालंपुर में फ्रांसीसी राजदूत द्वारा Ordre des Arts et des Lettres का अधिकारी बनाया गया। वह यह सम्मान पाने वाली पहली मलेशियाई नागरिक बनी। योह को 2020 की बीबीसी की 100 महिलाओं की सूची में शामिल किया गया था। उन्हें 2022 में टाइम पत्रिका की दुनिया के 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में रखा गया था। 13 अगस्त 2022 को योह को चलती छवि की कला में उनके विशिष्ट योगदान के लिए अमेरिकी फिल्म संस्थान से ललित कला की मानद डॉक्टरेट की उपाधि मिली। वह यह सम्मान पाने वाली पहली एशियाई कलाकार बनी। 9 दिसंबर 2022 को योह को सांता बारबरा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव से किर्क डगलस पुरस्कार मिला। 3 मई 2024 को व्हाइट हाउस ने घोषणा की कि योह को देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान प्रेसिडेंशियल मेडल ऑफ फ्रीडम मिलेगा। योह को रूढ़िवादिता को तोड़ने और अमेरिकी संस्कृति को समृद्ध करने के लिए जारी रखने के लिए उद्धृत किया गया था। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और कमेंट कर दीजिए। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.